नमस्कार, Sheela ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ प्लम केक की रेसिपी। ये देखिए, बहुत ही अच्छा बना था केक। सबसे पहले तो आप सभी को मैरी Christmas और नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। ये देखिए, आज मैं बनाई हूँ, तो आज मैं इसकी रेसिपी लेकर आई हूँ। ये देखिए कितना अच्छा बना है केक, आप खुद देख सकते हैं। ये देखिए, मैं इसे निकाल रही हूँ, इसका जो बटर पेपर है उसे निकाल रही हूँ। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी बना था गाइस, बच्चों को भी बहुत पसंद आया है। ये देखिए, इस तरीके से आप केक बना सकते हैं Christmas के लिए। ये देखिए, और कितने सारे ड्राई फ्रूट्स हैं इसमें। देखिए, तो इस केक का मतलब ही यही होता है, इसमें बहुत ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स पड़ते हैं। ये देखिए, इसी बहाने, क्योंकि सर्दी में तो ड्राई फ्रूट्स खाने ही चाहिए, तो केक में तो डाल दीजिए तो बच्चे भी बहुत प्रेम से खा लेते हैं। ये देखिए, आपको मैं काट के दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा बना है। ये देखिए, और कितना स्पंजी भी है, आप खुद देख सकते हैं। और कलर देखिए कितना प्यारा आया है। ये देखिए, तो मैंने इसे ओवन में नहीं बनाया है, कढ़ाई में बेक किया है। ये देखिए, और अंडा भी नहीं डाला है, एगलेस केक है। ये देखिए, आप खुद देख सकते हैं, मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी केक बना था गाइस। तो इस तरह से आप भी ज़रूर बनाइएगा Christmas पर अपने परिवार के लिए। ये देखिए, आप देख सकते हैं, इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मैंने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं जो जो मैं केक में इस्तेमाल करूँगी। तो ये देखिए, ये टूटी फ्रूटी है, तो ये बच्चों को तो बहुत पसंद आता है, तो इसको तो केक में ज़रूर डालें, बच्चे बहुत प्रेम से खाते हैं इसे। तो ये रेड कलर की है, ये ग्रीन कलर की है, तो दो कलर का इस्तेमाल करूँगी। और देखने में भी बहुत सुंदर लगती है गाइस, केक में डालिए। और ये किशमिश है, और ये देखिए, ये अखरोट है। तो सब की मात्रा लगभग बराबर है। ये देखिए, लगभग बीस तीस ग्राम ही होगा। और ये देखिए बादाम है, बादाम को भी मैंने थोड़ा सा बड़े-बड़े टुकड़ों में काट दिया है। तो केक में जब दिखते हैं ना ड्राई फ्रूट्स, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, देखने में भी अच्छे लगते हैं, खाने में भी। एक काजू है, काजू को मैंने दो भाग में कर लिया है। ये है ऑरेंज जूस, तो इसी में हमें सारे ड्राई फ्रूट्स को डालना है, फुलाना है। तो सबसे पहला काम मैंने यही की हूँ। ये देखिए, इसको मैं आधा घंटा पहले इसमें जूस में डाल कर रख दी हूँ फूलने के लिए। ये देखिए, जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं सब मैं डाल रही हूँ ऑरेंज जूस में। ये देखिए, इस तरीके से आप डाल दें। तो आपको जो जो ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप इसमें मिक्स कर सकते हैं, डाल सकते हैं। ये देखिए, तो हमारे यहाँ जो जितने भी ड्राई फ्रूट्स थे मैंने सब डाल दिए हैं। ये देखिए, टूटी फ्रूटी तो देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये देखिए, अब बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। ये देखिए जो संतरे की जूस है उसको मैंने इसमें ये देखिए अच्छे से सोक कर दिया है, ड्राई फ्रूट जितने थे। ये देखिए इस तरीके से चम्मच की सहायता से इसे अच्छे से मिक्स कर ले। ये देखिए ताकि अच्छे से ड्राई फ्रूट जितने हैं वो मिक्स हो जाए। ये देखिए डिप करके आप रख दें और इसको आधा घंटा पहले ही आप रख दें ताकि अच्छे से फूल जाए और जितना भी जूस का फ्लेवर है वो ड्राई फ्रूट्स में आ जाए। ये देखिए अब मैं इसको ढक के रख दे रही हूँ। तो सबसे पहला काम यही करें। ये देखिए अब मैं एक पैन चढ़ा दी हूँ, उसमें मैं ढाई सौ सॉरी सौ ग्राम चीनी ली हूँ। ये देखिए शुगर, तो इसको मैं कैरेमल बनाऊँगी। ये देखिए तो इसे टर्न करते रहें, धीरे धीरे चलाते रहें ताकि आपकी चीनी जले ना। ये देखिए इधर बगल में कढ़ाई भी मैं चढ़ा दी हूँ बेक करने के लिए। तो ये देखिए सबसे पहले तो इसमें नमक डाल दें और प्री हीट के लिए इसे रख दें दस मिनट पहले। तो बगल में मैंने ये भी कर दिया है ताकि हमारी कढ़ाई प्री हीट हो जाए, केक के लिए तैयार हो जाए। और इधर देखिए मैं कैरेमल बना रही हूँ। और देखिए इसको भी चलाना ना छोड़े, लगातार चलाते रहें, नहीं तो आपकी चीनी जल जाएगी, इसमें कड़वापन आ जाएगा। तो इसे हल्के हाथ से इसे चलाते रहें, इसमें पानी उनी ना डालें। ये देखिए खाली चीनी ही है और चलाते रहेंगे ना तो अपने आप पिघल जाएगी। ये देखिए इस तरीके से पिघला लें। ये देखिए हमारी चीनी पिघल रही है और इसे लगातार चलाते रहिएगा। और बहुत ज़्यादा लाल मत करिएगा गाइस, नहीं तो आपके कैरेमल में कड़वापन आ जाएगा। ये देखिए इसे लगातार आप चलाते रहें। देखिए इसका कलर देखिए कैसे हो गया है, एकदम शहद की तरह हो गया, जैसे शहद होता है ना वैसे ही कलर हो गया है। ये देखिए लगातार इसे टर्न करते जाएं, चलाते जाएं ताकि ये जलने ना पाए, क्योंकि जल जाएगा ना तो फिर कड़वापन आ जाएगा आपके केक में, स्वाद बिगाड़ देगा इसका। ये देखिए अब मैं गैस को बंद कर दूँ। अब मीडियम फ्लेम पर ही इसे करिएगा, बहुत हाई फ्लेम पर मत करिएगा। ये देखिए इस तरह का जब कलर आ जाए तब इसमें मैं पानी डालूँगी। ये देखिए थोड़ा सा पानी डालिए, ये देखिए ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें और इसे लगातार चलाते रहें। ये देखिए तो एक अच्छा सा कैरेमल सिरप बन जाएगा। इससे ना केक में कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसमें आपको कोको पाउडर वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी से बहुत अच्छा कलर आएगा केक में। ये देखिए तो ये कैरेमल सॉस बन के तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से आप ट्रांसफ़र कर लें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें। ये देखिए पैन में फिर से चढ़ा दी हूँ।
अब जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो मैं सोप करके रखी थी उसको मैं इसमें पकाऊंगी थोड़ी देर के लिए, ताकि जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं सब में ऑरेंज जूस मिक्स हो जाए। ये देखिए, तो इसे पका लेने से ना गाइस इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो इसे कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन पका के डालेंगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और देखिए दालचीनी का टुकड़ा मैं डाल दे रही हूँ ताकि इसका फ्लेवर आ जाए। बाद में मैं इसे निकाल लूँगी, जब फ्लेवर आ जाएगा तो मैं निकाल लूँगी। और इसमें मैंने लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च भी डाली है, वो थोड़ा सा ना स्किप हो गई थी। और थोड़ा सा मैंने इसमें जिंजर पाउडर भी डाला था, सौंठ पाउडर। अब मैं जायफल डाल रही हूँ, तो जायफल का भी स्वाद केक में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आता है। आइए देखिए इस तरह से घिस के डालें जायफल को, तो इन सभी चीज़ का स्वाद जो है ना केक को बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाता है। ये देखिए, तो दालचीनी का जो ये देखिए स्टिक है, मैं निकाल लूँगी इसको। अब इसका फ्लेवर आ गया है और गैस बंद कर दूँगी। ये देखिए जितना भी जूस था सब ड्राई फ्रूट सोख लिया है। ये देखिए इस तरीके से ड्राई हो गया है। बस इसे इससे ज़्यादा ड्राई ना करें, बस इतना ही रहने दें। अब ये देखिए एक केक टिन ले, ले ली हूँ मैं, इसमें मैं घी लगा के रख दूँगी। आप चाहें तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्रीस करके रख दें। ये देखिए इस तरीके से आप घी या बटर लगा के रख दें। और इसमें मैंने थोड़ा सा ये देखिए इस तरह का पेपर रख लगा दी हूँ। ये देखिए इस तरह से, तो इससे ना केक बहुत जल्दी निकल आता है, चिपकता नहीं है। ये देखिए जो कैरेमल सॉस था अभी गर्म ही है, इसमें मैं 50 ग्राम बटर डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस केक में ना बटर का स्वाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। नॉर्मल केक बनाती हूँ तो मैं ऑयल का इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन मैं इसमें बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये देखिए बटर हमारा पिघल चुका है, मिक्स हो चुका है। ये देखिए अब मैं इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट डालूँगी। ये देखिए ये 150 ग्राम मैदा है। ये देखिए तो इसको मैं छान लूँगी अच्छे से, तो मैदा वगैरह छान के ही डालें। ये देखिए अब मैं इसमें 1.5 चम्मच बेकिंग पाउडर डालूँगी। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से आप ले लें। बहुत बड़ा चम्मच मत लीजिएगा, थोड़ा सा मीडियम आकार के ही चम्मच लीजिएगा। तो इससे मैं थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में डालूँगी और छोटा चम्मच एक बेकिंग सोडा डालूँगी। तो बेकिंग सोडा तो कम ही डालेंगे। ये देखिए थोड़ा सा ही डालेंगे। देखिए सबसे छोटे वाले चम्मच का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ, स्पून का।
तो बेकिंग सोडा थोड़ा कम ही डालें, बेकिंग पाउडर ज़्यादा डालें। ये देखिए अब इसे इस तरीके से मिक्स कर लें। आइए देखिए इस तरह से मैदे को छान लूँगी मैं अच्छे से। ये देखिए तो मैदे को छानना ज़रूरी होता है और साथ में ये सब चीज़ें छान लेंगे ना तो बढ़िया से अच्छे से मिक्स भी हो जाता है। तो इसमें कोको पाउडर वगैरह का इस्तेमाल नहीं करेंगे। देखिए जो मैंने कैरेमल सॉस बनाया था उसी से इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। ये देखिए अब इसे धीरे धीरे मिक्स कर लें। ये देखिए हल्के हाथ से ही मिक्स करें, ज़्यादा तेज़ से ना करें। ये देखिए इसे धीरे धीरे आप अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए हमारा बैटर मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह मैं बना के रखी थी ऑरेंज जूस में पकाकर उसको मैं डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से मिला लें बैटर में। ये देखिए तो इसे में मुझे अलग से शुगर वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इसकी मिठास बहुत ही है। तो केक तो थोड़ा हल्का मीठा ही अच्छा लगता है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप इसमें पिसी हुई चीनी मिला सकते हैं, लेकिन बहुत परफेक्ट बना था। जितना मैंने कैरेमल बनाया था ना उसकी मिठास इसमें बहुत परफेक्ट था। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से आप चला लें हल्के हाथ से, बहुत ज़्यादा ना फेंटे। ये देखिए मिक्स तैयार हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा विनेगर डालूँगी, क्योंकि जब विनेगर जो है लास्ट में डालिएगा, क्योंकि एक जो सोडा वगैरह पड़ता है ना विनेगर डालने से वो एक्टिवेट हो जाता है। ये देखिए आप चाहें तो विनेगर की जगह इनो भी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए तो विनेगर सबसे लास्ट में आप डालिएगा। ये देखिए अब मैं जो केक टिन में इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी। और इसका देखिए इसी तरीके से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लिक्विड मत करिएगा, नहीं तो आपके ड्राई फ्रूट्स जितने हैं वो सब नीचे बैठ जाएंगे। ये देखिए इस तरीके का ही रहे बैटर। ये देखिए इसे अच्छे से केक टिन में मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से और इसे अच्छे से फैला लें इस तरीके से, और थोड़ा सा डैप डैप कर लें ताकि एयर बबल्स जो है निकल जाए। ये देखिए इस तरीके से हल्का सा डैप डैप कर लें ताकि इसका जो एयर बबल है निकल जाए। और देखिए कढ़ाई भी हमारी प्री हीट हो गई है और काफ़ी गर्म भी हो गई है, तो सावधानी पूर्वक इसे रखिएगा। ये देखिए नहीं तो आपके हाथ जल सकते हैं। ये देखिए आराम से रखिए। ये देखिए तो कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं ऊपर से भी डालूँगी। ये देखिए तो ऊपर से डालने से ज़्यादा अच्छा लगता है गाइस, देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो ये देखिए कुछ मैं ड्राई फ्रूट्स अलग से निकाल के रख दी थी। ये देखिए ऊपर से मैं डाल रही हूँ। ये देखिए तो ऊपर से तो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। ये देखिए इस तरीके से जो बचा हुआ ड्राई फ्रूट्स है मैं ऊपर से डाल रही हूँ। देखिए, और देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था गाइस, और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी था ही। तो आप भी इस Christmas ज़रूर बनाइएगा और अपने परिवार को खिलाइएगा। कमेंट करके बताइएगा कैसे बने हैं केक। और वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से ड्राई फ्रूट से सजा दिया है। अब मैं इसे 40 मिनट तक बेक करूँगी। 40 मिनट के बाद आपको दिखाती हूँ मैं केक कैसा बना है। ये देखिए गाइस, 40 मिनट हो गए हैं। अब मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए एक टूथपिक डाल के आप चेक कर लें। ये देखिए इस तरीके से आप डाल के देखेंगे ना तो टूथपिक आपका साफ़ आएगा, तो समझ जाइए केक बेक हो चुका है। अब मैं गैस बंद कर दूँगी और इसे आधा घंटा एक घंटा तक बिल्कुल भी ना निकालिएगा, एक घंटा बाद निकालिएगा एकदम से ठंडा करके, नहीं तो आपका केक टूट सकता है।
वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Bye.